याद करने लायक विचारों की संक्षिप्त सूची। नंबर वन, खजाना आपके अंदर है। अपनी दिली इच्छाओं के जवाब अपने अंदर तलाश करें। नंबर टू, सभी आयु वर्ग के महान लोगों की महानता का रहस्य था उनका अपने अवचेतन मन की शक्तियों के साथ संपर्क और उनके उद्भव की क्षमता। आप भी ऐसा कर सकते हैं। नंबर थ्री, आपके अवचेतन के पास सभी समस्याओं का समाधान है। यदि आप अपने अवचेतन को सोने से पहले सुझाव दें, जैसे मैं सुबह छः बजे उठना चाहता हूँ, यह आपको ठीक समय पर उठा देगा। सो, इसी पॉइंट में एक मेरी कहानी है। जब मैं छोटा था तो मेरे मम्मी पापा कहते थे कि हथेली चुम के कहो कि कितने बजे उठना है और उतने बजे उठ जाओगे जितने समय आप चाहते हो उठना। सो, ऐसा ही होता था। सो, अब हाँ मैं रिलेट कर सकता हूँ कि वो हथेली पे चूमने से नहीं, वो अवचेतन मन की वजह से होता है। आपको कोई बुरा सपना आ जाएगा या किसी भी तरह का कुछ भी, आप उठ जाएंगे। लेकिन ऐसा मेरे साथ हर बार नहीं हुआ है। अगर मैं परसेंटेज में बताऊं तो सौ में से साठ बार या पचास बार। ओके, आगे बढ़ते हैं। नंबर फोर, आपका अवचेतन आपके शरीर का निर्माता है और यह आपका उपचार कर सकता है। हर रात आप अपने को एक उत्तम स्वास्थ्य की लोरी सुनाएं और अवचेतन एक विश्वास पात्र नौकर की भांति आपका अनुपालन करेगा। नंबर फाइव, हर विचार एक कारण है और हर परिस्थिति एक परिणाम। नंबर सिक्स, यदि आप पुस्तक लिखना चाहते हैं, एक अद्भुत नाटक लिखना चाहते हैं, अपने श्रोताओं को कुछ अच्छा सुनाना चाहते हैं, आप अपने विचार अपने अवचेतन मन को प्यार और भावनात्मक होकर सुनाएं। यह आपको आपके अनुसार ही परिणाम देगा। नंबर सेवन, आप एक जहाज के कप्तान हैं, उसे सही आदेश देना होगा। इसी प्रकार का सही आदेश यानी विचार और कल्पना अपने अवचेतन मन को दीजिए, जो आपके सभी अनुभवों को नियंत्रित और शासित करता है। नंबर एट, कभी भी मैं यह नहीं खरीद सकता अथवा मैं यह नहीं कर सकता जैसे शब्दों का प्रयोग ना करें। आपका अवचेतन मन आपके शब्दों को स्वीकारता है और यह निश्चित करता है कि आपके पास धन ना रहे और जो आप करना चाहते हैं उसको करने की क्षमता बनाएगा। निश्चय कीजिए, मैं अपने अवचेतन मन के द्वारा सब कुछ कर सकता हूँ। नंबर नाइन, जीवन का नियम विश्वास का नियम है। विश्वास आपके मन का विचार है। उन बातों पर विश्वास ना कीजिए जो आपको नुकसान और दुख दे सकती हैं। अपने अवचेतन को ठीक प्रकार से प्रोत्साहित करने, सशक्त करने और स्वयं को समृद्ध बनाने की शक्ति पर विश्वास रखें। आपके विश्वास के अनुसार यह कार्य करेगा। नंबर टेन, अपने विचारों को बदलकर आप अपने भाग्य को बदल सकते हैं। इसी के साथ आज का चैप्टर खत्म होता है। I hope आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको थोड़ा सा भी सीखने को मिला है और अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और SM Audiobook channel को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। काफ़ी टाइम से मैं सोच रहा था आपसे बात करने को, पूरी ऑडियो बुक अपलोड करने पे कॉपीराइट इश्यू हो जाता है। आप में से ज़्यादातर लोगों को पता ही होगा कॉपीराइट आगे समस्या हो सकती है, इसलिए मैं अब आगे समरी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा, थोड़ी लॉन्ग समरी वीडियो जो यूजुअल किसी भी चैनल ने कवर ना की हो। इसके साथ आपको बुक पर भी इन्वेस्ट करना चाहिए थोड़ा सा, क्योंकि जब आप वैल्यू के लिए पे करेंगे तो आप अटेंशन भी पूरा देंगे।